हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे English word Approx की हिंदी में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है। Approx की मतलब है लगभग। चलिए कुछ एग्जाम्पल के ज़रिए इस Word की हिंदी में मतलब बहुत अच्छी तरह से समझ लेते हैं। Example, each print is a tone silver gelatin print from a paper negative approx. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है प्रत्येक प्रिंट एक पेपर नेगेटिव से एक ट्रेंड सिल्वर जेलेटिन प्रिंट है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। Prices for the meals all home made are approx. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है भोजन की कीमतें सभी घर का बना लगभग है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। Most research that perform autozygosity mapping will currently use panels of approx. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है अधिकांश शोधकर्ता जो ऑटोजाइगोसिटी मैपिंग करते हैं वो वर्तमान में लगभग के पैनल का उपयोग करेंगे। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। The National Elk Refuge provides critical winter range for an elk herd of approx. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है राष्ट्रीय एल्क शरण लगभग एल्क झुंड के लिए महत्वपूर्ण शीतकालीन रेंज प्रदान करता है। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ Approx का हिंदी में मतलब क्या होता है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होता है वो अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इसी तरह से और भी इंग्लिश और हिंदी में एग्जाम्पल के साथ जानने के लिए हमारे इस चैनल के होम पेज में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।